पूर्व सहयोगी ओम प्रकाश राजबर के साथ ठीक नहीं चल रही है ये बात सारवजनिक तौर पर कई बार सामने आच चुकी है एक बार फिर अखलेश ने दोनों को लेकर बयान दिया है उन्होंने कहा है कि राजबर भी जाड़ फूक करानी पड़ेगी और चाचा शिफपाल को अखलेश ने अपना दल बना कर लोहिया कि सोचांगे बढ़ाने की सलादी है समाजवादी पाज़ि प्रमुक अखलेश यादव ने उन प्रकाश राजबर और चाचा शिफपाल यादव को लेकर बयान दिया है वारानसी में अखलेश यादव ने कहा कि चाचा शिफपाल को लगता है कि उन्हें सम्मान नहीं मिल रहा इसलिए अखलेश ने उन्हें आजात किया है अखलेश ने कहा कि शिफपाल जो भी करना चाहते हैं उन्हें करना चाहिए अगर वह लोहिया कि सोच को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो अपना दल बना कर उन्हें ये करना चाहिए अखलेश उसे सपा गटुबंदन के साथ मिलकर उतरप्रदेश चुनाव लड़ने वाले ओम प्रकाश राजबर पर चिपड़ी की अखलेश ने कहा कि राजबर तो यहाँ पर है लेकिन उनकी अंदर आत्मा किसी और की है इसलिए जैसे गाउदेहाद में जाड़ फूक होता है उसी तरह से उनकी भी जाड़ फूक करवानी पड़ेगी राजबर को सुरक्षा देने के सवाल पर अखलेश ने कहा कि जो बीजेपी को खुश करेगा उसे ही सुरक्षा मिलेगी ऐसे और अपदेट्स के लिए चारण को सब्स्ट्राइब करना ना भूले